हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे केले की ग्रेवी वाली सब्ज़ी। और ये सब्ज़ी आप चावल के साथ में, रोटी के साथ में, किसी के साथ में भी खा सकते हैं। ये ग्रेवी वाली सब्ज़ी है और खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए। हमने दो कच्चे केले लिए हैं और इसको मैंने छिलके के साथ में काट लिया है। अब हम कुकर में पानी लेंगे और इसमें मैंने थोड़ा सा हल्दी डाला है और जो केला है कटे हुए वो इसमें डाल देंगे और एक सीटी आने तक हम इसको पकाएँगे। और तब तक हम इसमें जो हमारा मसाला है वो तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक टमाटर लिया है और टमाटर को मैंने मोटा मोटा काट लिया है और एक हरी मिर्च ली है और पाँच छः मैंने लहसुन की कली ली है और थोड़ा सा मैंने हरा धनिया उसकी डंडी ली है, क्योंकि मुझे ग्रीन कलर चाहिए तो मैं इसमें जो डंडी है वो यूज़ करूँगी और इसको भी मैंने मोटा मोटा काट लिया है। और अब हम इसमें जो इसका जो ग्रेवी का पेस्ट बनाएँगे, स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। इसमें हम कुछ नहीं डालेंगे, सिंपल सी सब्ज़ी बनाएँगे और इसको भी मोटा मोटा धनिए को भी हम काट लेंगे और एक जार लेंगे। जार में ये टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन और हरा धनिया है, उन सबको डाल करके एक फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें जीरा डाला, इससे क्या टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और इसमें क्या आप जो गरम मसाला डालते हैं वो भी डालने की ज़रूरत नहीं रहेगी। एक कढ़ाई ली, उसमें मैंने थोड़ा सा तेल डाला है और थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा राई डाला है। अब जो पेस्ट बनाया था वो भी डाल करके इसको अच्छे से भून लेंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो एकदम से पक जाए। और इसमें अब मैंने मिर्ची भी नहीं डाली है, इसमें हरी मिर्च डाली है सिर्फ। ये मुझे ग्रीन कलर चाहिए, इसके लिए मैंने इसमें हरा धनिया डाला है। और इधर जो केले हैं वो भी पककर तैयार है और इसको छिलके उतार करके मैंने रख लिया है। अब जो ग्रेवी है वो पक गई है, इसमें थोड़ा सा मैंने पानी डाला है, ज़्यादा पानी भी नहीं डालेंगे इसमें, थोड़ा सा डालेंगे। और जो केले हैं वो इसमें डाल करके अच्छे से इसको पका लेंगे। और पकने के बाद में मैंने ऊपर से थोड़ा सा जो कसूरी मेथी है वो डाली है। और ये देखिए सब्जी बन करके तैयार है। वीडियो पसंद आए तो आप लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।